नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका Success Classes में। जैसा कि आपको पता है, हम लोग समाजशास्त्र का चैप्टर नंबर फाइव कर रहे थे, जिसमें हम लोग देखे थे भारतीय समाज में जनजाति, ठीक है, इनकी क्या बातें रही है, मतलब ये किस तरह से विशेषताएँ भारतीय समाज में इनकी हैं और इनकी क्या समस्याएँ हैं, वो जो कि हम लोग डिस्कस कर रहे थे। तो अभी तक हमने जो कि इसमें पार्ट टू, दो पार्ट जो कि डिस्कस कर लिया है, और अभी अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा है पार्ट वन पार्ट टू, तो प्लेलिस्ट में वो वीडियो पड़ा है, आप जाकर देख सकते हैं। देखो, हम ये चैप्टर फाइव जो कि डिस्कस कर रहे थे भारत में जनजाति समुदाय, जिसमें हमारा कुछ टॉपिक शेष रह गया, तो हम आज उसको डिस्कस करेंगे। जैसे हमने कहाँ तक देखा था, यहाँ तक जनजाति और ऋणग्रस्तता तक देखा था। अब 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 जो कि जो ये बचा हुआ टॉपिक है जनजाति और स्वास्थ्य, जनजाति और भूमि हस्तांतरण, एकीकरण और स्वायत्तता के मुद्दे, ये कुछ थोड़े से टॉपिक बचे हुए हैं। आज जो कि पार्ट थ्री में इन टॉपिक को हम लोग कवर कर लेंगे, ठीक है। तो जो भी सर एंड मैम चैनल से अभी नए जुड़े हुए, फटाफट से देखो यहाँ पे सब्सक्राइब का बटन आ रहा होगा, सब्सक्राइब कर दो यार, आप ही के दोस्त का चैनल है, ठीक है। तो फटाफट से सब्सक्राइब करिए और चलिए शुरू करते हैं आज का पहला टॉपिक जो है क्या है, जनजाति और स्वास्थ्य, इसको हम लोग देखेंगे। देखिए ये रहा हमारा टॉपिक, इसके पहले ये सब पूरा कवर हो चुका है। चलिए इसको डिटेल से पढ़ते हैं। ये जो हम लोग पढ़ रहे हैं ये एस एस पांडे जी की बुक है, ये सोशियोलॉजी ऑप्शन के लिए काफ़ी अच्छी बुक है, ये हिंदी माध्यम के लिए। चलिए शुरू करते हैं। <clears throat> तो देखो जनजाति और स्वास्थ्य, मतलब जनजातियों में जो स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं हैं, हम यहाँ पे देखेंगे उन, उन, उनमें जो कि ये स्वास्थ्य संबंधी समस्या इतनी ज़्यादा क्यों है, उसके क्या कारण रहे हैं और इसके लिए जो कि गवर्नमेंट ने क्या प्रयास किए हैं और इसके लिए अभी भी और क्या काम करना बाकी रह गया है। तो इस तरह से ये हमारा जो टॉपिक है पूरा कवर हो जाएगा। इस पर कोई भी क्वेश्चन किसी भी तरह का आएगा, आप आराम से इसको टैकल कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखो जनजातियों में स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं से वे ग्रस्त रहते हैं, इसके कुछ कुछ मुख्य प्रमुख पक्ष हैं, मतलब कौन-कौन से वजह से, मतलब कौन-कौन से स्वास्थ्य संबंधी उनके अंदर बीमारी होता है, वो चीज़ हम यहाँ पे देखेंगे। देखो जैसे पहला पॉइंट कह रहा है स्वच्छ जल के अभाव में, मतलब स्वच्छ जल उनके पास होता नहीं, वही जो झरने नदी तालाब की पानी होती है जंगल में, वही सब पीते रहते हैं वो लोग। प्राकृतिक मतलब जैसे प्रकृति में पूरी तरह से निर्भर है। तो कभी कभी देखते हो नदियाँ में पोल्यूशन ज़्यादा बढ़ जाता है, तो उसमें जो कि पोल्यूशन बढ़ जाता है तो वो जल जो कि दूषित हो जाता है, ठीक है। तो वही कह रहे हैं स्वच्छ जल के अभाव से जुड़ी समस्या, जिसके कारण चर्म रोग, कालरा, पेचिश, अतिसार आदि बीमारियां फैलती हैं, ठीक है। एक तो ये कारण हो गया। फिर देखो और क्या कौन सी बीमारी है, खनिज तत्वों की कमी। देखो खनिज तत्वों की कमी एक जो कि इनके यहाँ बड़ी समस्या है, क्योंकि इनको जो भी मिलता है प्रकृति से मिलता है, ये इनडायरेक्ट जो कि मिनरल्स वगैरह को जैसे दवा ववा के रूप में नहीं लेते हैं। तो इससे इनमें देखो घेंगा, जैसे हिमाचल प्रदेश हिमाचल क्षेत्र की जो जनजाति है उनमें जो को घेंगा नामक जैसे बीमारी ज़्यादा देखने को मिली है, ठीक है। फिर और देखो चेचक, एनीमिया, खुजली, क्षय रोग यानी टीबी आदि वायरस, बैक्टीरिया और कवक जनित यानी फंजाई जनित जो बीमारियां होती हैं वो जनजाति समाज में फैल रही है। थर्ड देखो अफीम एवं मादक द्रव्य, ठीक है, मतलब इनमें जो कि अफीम और जो नशा वाले पदार्थ है उनका जो कि सेवन बढ़ गया है, जिससे इनके जनन क्षमता में कमी, मृत्यु दर में अधिकता का आदि का प्रभाव देखा देखा जा रहा है। अब इसमें देखो एग्जाम्पल भी लिखा जा रहा है, आप इस एग्जाम्पल को जरूर नोट करिए। अरुणाचल प्रदेश की देखिए देखो सिन्ह सिन्हयफो जनजाति है, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश की सिन्हयफो जनजाति में अफीम का अत्यधिक सेवन देखा गया है, जिससे वहाँ पे उनकी मृत्यु दर में अधिकता भी देखी गई है और उनके जनन क्षमता में भी कमी देखी गई। तो ये जो स्टडी बताते हैं ना, एग्जाम्पल बताया, आप इसको जरूर नोट करिएगा, क्योंकि आप इसको जब अपने आंसर में इनपुट करोगे ना तो ये बाकी लोगों के आंसर से आपके आंसर को डिफरेंट यही बनाता है और यही पॉइंट जो है कि आपको एक्स्ट्रा मार्क्स देता है, जिससे आपका रैंक बन पाता है, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छा एक पॉइंट है जनजातियों में बीमारी का, ठीक है। फिर अपना नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। देखो ये जो इन्होंने अफीम, ये लोग जो जो अफीम का सेवन करते थे, नशा का मादक पदार्थों का जो कि सेवन करते थे, उससे देखो डेढ़ सौ वर्ष में अभी जो डेढ़ सौ वर्ष पूर्व जो इनकी संख्या चालीस हज़ार थी वो घट के कितना रह गई, मात्र एक हज़ार रह गई है। मतलब इनमें जो मृत्यु दर है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है। अब इनका, इनकी जाति का जो मतलब ये इनका एक समुदाय है उसका अस्तित्व भी खतरे में आ रहा है, ठीक है। फिर और देखो यौन संबंधी समस्याएँ भी जनजातियों में गंभीर बनती जा रही है। कई जनजातियों में यौन संबंधों में प्रथागत खुलापन ने उनको यौन संबंधी रोगों से ग्रस्त कर दिया है। प्रथागत खुलापन करने का मतलब है कि यहाँ कोई बाउंडेशन नहीं है कि ये इनके हस्बैंड इनके वाइफ है तो बस इन्हीं के साथ ही इनका जो भी मतलब यौन संबंध रहेगा, ऐसा नहीं है। मतलब कि कोई भी किसी के साथ अपना ये एक तरह से यौन संबंध बना सकता है। इस तरह की वहाँ पे प्रथाएं शायद कुछ जनजातियों में प्रचलित है। तो जिससे क्या हुआ, जैसे एच I we का जो एच I we और यौन संबंधी जितनी भी बीमारियाँ होती हैं उनका संक्रमण तेज़ी से होता है। तो इस तरह से जो कि इस तरह के रोग भी मतलब एक तरह से जो प्रथाएँ हैं वो भी इनके रोग जो इनके स्वास्थ्य में गिरावट ला रही है, ठीक है। अब देखो इसके प्रमुख कारण क्या है, तो प्रमुख कारण वही देखो जनजातियों में स्वच्छ जल आदि की समस्या बनी हुई है। क्यों? क्योंकि ये दुर्गम स्थान पर निवास करते हैं तो गवर्नमेंट इनके यहाँ जो कि नल द्वारा जल जो होता है पाइपलाइन नहीं बिछा पाती है, तो वही जो स्वच्छ जल का अभाव है इसके कारण जल से फैलने वाली बीमारियाँ इनमें तेज़ी से बढ़ रही है। दूसरा देखो गरीबी और भुखमरी, ठीक है। इन, इन देखो अधिकतर जनजातियाँ जो कि गरीब होते हैं, ठीक है, और उसकी वजह से उनके अंदर जो कि वहाँ पे जो कि भुखमरी ज़्यादा होती है, जिससे उनको जो कि संतुलित भोजन नहीं मिल पाता है। वो कैसे तैसे भी खा के रहते हैं, लेकिन एक जो जीव अच्छे स्वास्थ्य के संतुलित भोजन चाहिए होता है जिसमें जो खनिज तत्व हो, पोषक तत्व हो, वो उनको नहीं मिल पाता, जिससे जो कि उनको स्वास्थ्य संबंधी कई समस्याओं का जन्म जो कि देते हैं, ठीक है। फिर देखो थर्ड क्या कर रहा है, मद्यपान तथा मादक द्रव्य का सेवन, इससे भी जो कि उनके स्वास्थ्य में जो कि काफ़ी गिरावट देखी गई है। फिर देखो बुनियादी चिकित्सा सुविधाओं का अपर्याप्तता के कारण, मतलब कि जो अस्पताल है वो जगह जगह पर है नहीं, बहुत दूर दराज क्षेत्रों पे है। उसके बाद देखो आधारभूत सुविधाओं की पहुंच में कमी, मतलब यातायात और संचार के जो साधन है, सुविधाएं वो नहीं है। जब अस्पताल बहुत दूर दूर है और कोई इधर एक गांव में कोई व्यक्ति रह रहा है, बीमार है, बीमार है, अब अस्पताल यहाँ से मान के चलो चालीस पचास किलोमीटर दूर है, तो अब इसको वहाँ तक जाने के लिए कुछ तो यातायात का साधन चाहिए ना, जिससे वो जल्दी से एक घंटे में डेढ़ घंटे में पहुँच सके। लेकिन यातायात का सड़कें नहीं है, पुल नहीं है, और सड़कें हैं तो मान के चलो वहाँ पे गाड़ी वाहन नहीं चल रहे हैं उतने, ठीक है, सरकारी बस वगैरह नहीं चली, ये सब चीज़ें नहीं चली, तो इस तरह की सुविधाओं का अभाव है। कहीं रास्ता है तो टूटा फूटा है, पुल नहीं है, बीच में नदी आ गई है, इस तरह की चीज़ें हैं जिससे वजह से जो कि उनका जो कि चिकित्सा क्षेत्र तक पहुँच नहीं हो पा रहा है, जिससे उनमें बीमारियाँ बढ़ती जा रही है और बीमारियों से उनकी मृत्यु भी बढ़ रही है। फिर दूसरा देखो नेक्स्ट पॉइंट कह रहे हैं महंगी चिकित्सा व्यवस्था।
अगर देखो चिकित्सा व्यवस्था महंगी होगी तो ऑब्वियस बात है जनजातीय समाज तो ज़्यादा बहुत अमीर तो होते नहीं है, तो वो अपना इलाज नहीं करा पाते हैं, तो इससे भी उनमें बीमारियों का स्तर जो कि काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रहा है। फिर देखो लास्ट पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अशिक्षा, अंधविश्वास और आधुनिक चिकित्सा के प्रति परंपरागत दृष्टिकोण के कारण ये आज भी जादू टोने तंत्र मंत्र पर निर्भर है। मतलब इनको कोई बीमारी होता है, बीमारी कोई भी हो तो ये जनजाति समाज सोचता है कि अच्छा ये कुछ इस हमारे भगवान रुष्ट हो गए इस वजह से ये बीमारी फैल रही है, या फिर हम ये वाला थोड़ा सा जादू टोना कर दें तो ये बीमारी ठीक हो जाएगी। तो अभी तक इसी में उलझे हुए हैं, इसी वजह से जो कि जो कि परंपरागत दृष्टिकोण रखे और आधुनिक चिकित्सा की ओर नहीं जा रहे हैं। इनमें शिक्षा का अभाव है जिससे इनके अंदर जो कि जागरूकता नहीं आ रहा है और अंधविश्वास जो कि पूरी तरह से बसा हुआ है, तो इस इन सब वजह से भी जो कि ये अच्छी जो कि चिकित्सा जो कि नहीं ले पा रहे हैं। तो इस तरह से जो कि जनजाति समाज में आप देखो कई कारण है, छः सात पॉइंट हमने डिस्कस किया क्यों उनमें जो कि स्वास्थ्य का जो कि स्वास्थ्य में गिरावट देखी जा रही है, ठीक है। तो कुछ प्रयास भी किए गए, क्या क्या प्रयास किए गए, वही जो उनकी प्रॉब्लम है आप उसी का सोल्यूशन कर दो, वही प्रयास आपका होगा। जैसे चिकित्सा सुविधाओं का प्रसार करने का प्रयास किया गया, अधिक से अधिक चिकित्सा सुविधाएं हो, दुर्गम क्षेत्रों में प्राथमिक चिकित्सा कम से कम स्थापित हो, यातायात और संचार साधन का विकास किया जाए, जैसे उनको सड़कों से जोड़ा जाए, ठीक है, इस तरह की बातें की जाए। आधुनिक चिकित्सा के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण का विकसित किया जाए। ये कैसे होगा, आधुनिक शिक्षा का प्रसार करके ही जो कि उनको जो कि परंपरागत रूप से हटके जो कि आधुनिक चिकित्सा के प्रति उनको जागरूक किया जाए। उनकी परंपरागत मान्यताओं को ध्यान में रखते हुए आधुनिक चिकित्सा प्रदान करने के लिए लोक चिकित्सा को बढ़ावा दिया जाए, मतलब उनकी जो परंपरागत चिकित्सा है उसको भी शामिल किया जाए और उसके साथ साथ जो कि आधुनिक चिकित्सा को भी सम्मिलित करते हुए लोक चिकित्सा को बढ़ावा देना चाहिए। फिर देखो कीटाणु और रोग कारक जो कीटाणु है उनके उन्मूलन हेतु जो कि दवाओं का छिड़काव समय समय पर होना चाहिए। हैंडपंप, नलकूप नलकूप आदि का आदि के माध्यम से पीने का पानी इन, इन तक पहुंचना चाहिए, ठीक है, इस तरह की बात है। और नशाखोरी उन्मूलन कुछ कार्यक्रम चलाना चाहिए, स्वयंसेवी संगठनों को इसमें प्रशिक्षित करके जो कि जागरूकता फैलानी चाहिए। सामाजिक आर्थिक विकास की जाए ताकि इनकी जो गरीबी भुखमरी है वो इससे निपटने में ये सहायक हो, ठीक है। ये कुछ ऐसे सुझाव या फिर ऐसे कुछ प्रयास बताए जा रहे हैं जिससे इनके अंदर के यहाँ के जो स्वास्थ्य संबंधी समस्या है वो दूर हो जाएगी, ठीक है। फिर मूल्यांकन की बात करें, उपरोक्त प्रयासों के फलस्वरूप जनजातियों के स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं का बहुत हद तक समाधान संभव हुआ, फिर भी यह पर्याप्त नहीं है। आज भी भारतीय जनजातियां अन्य समूहों की अपेक्षा स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं से अधिक ग्रस्त हैं, ठीक है। जनजातीय समाज देखोगे आज जो कि अन्य समूहों की अपेक्षा ज़्यादा स्वास्थ्य से ग्रस्त है, ठीक है, स्वास्थ्य समस्या से। इन समस्याओं के इन समस्याओं के उन्मूलन हेतु जो प्रयास किए जाते हैं जनजातियों, उससे जो कि जनजातियों का एक छोटा समूह ही लाभान्वित होता है और एक बड़ा भाग जो कि अशिक्षा, जागरूकता का अभाव, सुविधाओं की अपर्याप्तता तथा कार्यक्रमों के क्रियान्वयन में निहित विसंगतियों आदि के कारण जो कि स्वास्थ्य लाभ से जुड़े कार्यक्रमों से वंचित रह जाता है। मतलब जो भी कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं स्वास्थ्य संबंधी, उसमें देखोगे जो जनजाति के थोड़े बहुत लोग जो जागरूक है बस उन्हीं को लाभ मिला है, बाकी अधिक से अधिक लोग जो कि अशिक्षित है, ठीक है, जागरूक नहीं है, परंपरागत रूढ़िवादिता से ग्रस्त है, तो वो जो कि इसका लाभ नहीं ले पा रहे हैं आज भी।
अतः एकीकृत भारत के निर्माण हेतु जनजातियों के स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं का पूर्ण उन्मूलन आवश्यक है। इसके लिए देखो कुछ सुझाव दिया जा रहा है, जैसे स्वास्थ्य केंद्रों की स्थापना की जाए, अधिक से अधिक विस्तार इनका किया जाए, सचल चिकित्सालय का अधिकाधिक विस्तार किया जाए, मतलब कि एक वैन वाला हॉस्पिटल हो जिसमें जो कि आपका इजीली मूवेबल हो, मतलब कि एक गांव से दूसरे गांव वो जो कि पूरा एक वैन हो, एक गाड़ी हो जिसमें पूरी चिकित्सा की प्रावधान सुविधा हो, तो वो सब चीज़ें जो कि गाँव गाँव जाके वो जो कि चिकित्सा में सहायता करे, तो ये एक अच्छा इनिशिएटिव है, ठीक है। दवाओं और बुनियादी सुविधाओं की आपूर्ति बढ़ाए, मतलब गाँव गाँव जाके जहाँ जनजाति समाज रहती है, दवाओं को विभिन्न जो कॉमन बीमारियाँ उनके गाँव में फैलती है तो उसकी दवाओं का हर महीने या हर महीने या तीन महीने के हिसाब से जो कि दवाओं का वितरण किया जाना चाहिए और जाके चेकअप करना भी चाहिए, ठीक है। जो योजनाएं प्रस्तावित हैं उनका अधिक अधिकाधिक लाभ जनजातियों तक पहुंचाने का प्रयास किया जाए। ओके, चिकित्सकों द्वारा जनजातीय चिकित्सा पद्धति एवं उनकी रूढ़िगत मान्यताओं के साथ संबंध स्थापित करते हुए चिकित्सा सुविधा प्रदान करना, मतलब कि एक तरह से आधुनिक और परंपरागत जो चिकित्सा है उसको साथ साथ लेकर चलने की बात करें ताकि जनजाति समाज का आधुनिक चिकित्सा पर भी विश्वास बढ़ सके। आधुनिक चिकित्सा के प्रति उन्हें अधिकाधिक जागरूक बनाया जाए, उनका सामाजिक आर्थिक विकास किया जाए। जब उनका सामाजिक आर्थिक विकास होगा तो ऑटोमेटिक वो जागरूक होंगे और उनके पास जो कि गरीबी भुखमरी जैसी स्थिति नहीं होगी, जिससे उनको जो कि पोषक तत्व और संतुलित भोजन मिलेगा और उनके अंदर बीमारियाँ कम फैलेगी। और जो नशाखोरी उन्मूलन संबंधी कानून है उनको कठोर किया जाए और इसके दुष्परिणाम दुष्परिणामों से लोगों को अवगत किया जाए, मतलब लोगों में जागरूकता का प्रयास किया जाए। वहाँ के जो लोकल कुछ लोग हैं उन्हीं को जो कि प्रशिक्षित करके ऐसे किया जाए ताकि वहाँ के अगर लोकल लोग उनको समझाएंगे तो उनको ज़्यादा अच्छे से उनके भाषा में जो समझाएंगे तो उनको अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। तो इस तरह की कुछ हम प्रयास कर सकते हैं। अब देखो ये हमने डिटेल से समझा जनजातियों से संबंधित जो स्वास्थ्य की समस्याएं हैं, उसका कारण क्या है, उसका निवारण क्या हो सकता है, उससे संबंधित प्रयास क्या किए गए, इस ये सब बातें हमने काफ़ी डिटेल से देखा। अब चलो देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट इसका क्या है, जो समस्या एक और समस्या क्या है, भूमि हस्तांतरण की। ये काफ़ी समस्या है, काफ़ी बड़ी समस्या है जनजातियों के लिए, हमेशा से रही है कि इनके भूमि को छीन लिया जाता है। ये जहाँ पर निवास करते हैं उसका किसी न किसी रूप में इनको कैसे भी करके छीन लिया जाता है। देखो अब उसी के बारे में हम लोग यहाँ पर डिटेल से थोड़ा सा पढ़ते हैं। इस पर देखो आपका क्वेश्चन भी आ चुका है भूमि हस्तांतरण पर जनजातियों के। देखो इसमें क्या करें, जनजातियों में भूमि हस्तांतरण से तात्पर्य उनकी भूमि का गैर जनजातियों में हस्तांतरण से है, मतलब उनकी भूमि का जो दूसरे लोग हैं, मतलब वो जनजाति के समूह से नहीं बिलोंग करते, वो लोग उनकी भूमि पर कब्जा कर लेते हैं, ठीक है। आज भारतीय जनजातियों की यह प्रमुख समस्या है, उनके क्षेत्रों में गैर जनजातियों के प्रवेश से उनकी भूमि से उनको अलग कर दिया जाता है और आज वे अपने ही क्षेत्र में गरीब, भूमिहीन एवं कृषक मजदूर बन गए हैं। जैसे यहाँ पे देखो कुछ स्टडी बताई जा रही है, काफ़ी अच्छा है, आप इसको नोट करिएगा। मध्य प्रदेश की कोरवा जनजाति की भूमि का मुस्लिम साहूकार द्वारा अधिग्रहण करना। देखो एमपी की कौन सी जनजाति, कोरवा जनजाति, ठीक है, इसका जो कि मुस्लिम जो साहूकार थे उन्होंने इसका इनका अधिग्रहण कर लिया था। और उत्तर प्रदेश एवं उत्तराखंड की थारू तथा बोक्सा जो जनजाति है उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड की थारू तथा भोक्सा जनजाति, इन जो ये जनजाति इनकी भूमि को कौन अधिग्रहण कर लिया? पंजाबी जमींदारों ने, ठीक है, पंजाबी जमींदार और साहूकारों ने अधिग्रहण कर लिया, जिससे इन जनजातियों को कई तरह की समस्याओं के गर्त में ढकेल दिया गया है, ठीक है। तो इस तरह से जो कि इनका जो कि भूमि हस्तांतरण किया जा रहा है। अब इसके दुष्परिणाम देखो क्या होता है, किसी का अगर किसी का आप लैंड ले लोगे जिस पे उसकी पूरी जीवन यापन है, पूरी उसकी संस्कृति निर्भर है, तो उसका क्या, उसके लिए तो वो तो बहुत ही बुरे सपने के समान है, है ना। तो इसके बहुत सारे दुष्परिणाम है। तो देखते हैं कि भूमि हस्तांतरण से क्या दुष्परिणाम निकलते हैं हमारा। <clears throat> तो देखो पहला पॉइंट देखो, भू संपत्ति के आकार में कमी आई है, मतलब इनके पास जितना लैंड होता था अब उससे कमी हो गई। देखो स्टडी बताती है उन्नीस सौ इकसठ में जहाँ इनके पास जो कि अड़सठ परसेंट जो कि जनजाति कृषक थे वे घटकर उन्नीस सौ इक्यानवे में चौवन परसेंट हो गए। मतलब जो जनजाति कृषक थे, जनजाति कृषक कौन हो गए? जिनके पास भूमि होगी और वो अपनी भूमि पर खेती काम का, खेती का काम करेंगे। और जब भूमि नहीं तो खेती का काम कहाँ करेंगे, तो कृषक घट गए, मतलब भूमि भी कमी हो गई। तो अड़सठ परसेंट से चौवन परसेंट लोग उन्नीस सौ इक्यानवे में हो गए। तो काफ़ी और उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद तो और तेज़ी से आर्थिक विकास हुआ था क्योंकि आर्थिक सुधार हुआ था, तो ये संख्या, ये प्रतिशत और कम हो गई होगी, ठीक है, नियर अबाउट समझो फोर्टी परसेंट के आसपास। अभी सेकंड देखो, सेकंड पॉइंट क्या करा है, जनजातियों का कृषक मजदूरों में रूपांतरण हुआ है। मतलब जो कृषक जो अपनी भूमि पर खेती करते थे अब वो जो कि मजदूर बन गए हैं, ठीक है, इस तरह की बातें यहाँ पर उन्नीस सौ इकसठ में देखो उन्नीस दशमलव सात एक परसेंट से बढ़कर दो हज़ार में, दो हज़ार एक में तिरालीस परसेंट कृषक मजदूर हो गए। पहले उन्नीस सौ इकसठ में इतने बहुत कम कृषक मजदूर थे क्योंकि सबके पास अपनी अपनी भूमि होती थी। अब भूमि छिन गई तो सारे लोग कृषक मजदूर बन गए हैं। और मैं, मैं, अब देखो उनकी संख्या कितनी हो गई, एक, उन्नीस परसेंट से बढ़ के तिरालीस परसेंट तक हो गई है, ठीक है, जो कि काफ़ी दुष्परिणाम इनके अंदर ला रहा है। फिर देखो गरीबी बेरोजगारी में वृद्धि हो गई। जो उनका लैंड था जिससे वो अपनी जीवन यापन करते थे, अब लैंड ही नहीं तो जीवन यापन करने का उनके पास साधन नहीं है, जिससे क्या हुआ उनके अंदर गरीबी बढ़ गई और बेरोजगारी भी बढ़ गई है। ऋणग्रस्तता में तीव्र वृद्धि देखी गई है, वो कर्ज जाल में फंसते जा रहे हैं अधिक से अधिक कर्ज लेकर साहूकारों से। बंधुआ मजदूरी या हाली प्रथा, देखो हाली प्रथा एक न्यू टर्म है, इसको आप जानते रहिए। हो सकता है एग्जाम में आपसे हाली प्रथा, जनजातियों की हाली प्रथा के संबंध में कुछ टिप्पणी करने को है तो आपको पता होना चाहिए कि बंधुआ मजदूरी जैसी कोई चीज़ होती है जिसमें जबर जबरन काम कराया जाता है, ठीक है, तो इसका प्रचलन जो कि बढ़ गया है। फिर फिर उसके बाद देखो जनजाति जनजाति समुदाय में प्रवास को बढ़ावा मिलता है, जिससे जिससे उनको अपना परंपरागत स्थान छोड़ना पड़ता है। और उसके लिए देखो जब कोई अपना परंपरागत स्थान छोड़ता है तो उसका देखो एक भावनात्मक उससे लगाव हो जाता है, ठीक है, तो वो काम उनके लिए भावनात्मक रूप से भावनात्मक रूप से काफ़ी कठिन होता है अपने परंपरागत स्थान को छोड़ना। तो ये भी उनको मतलब एक तरह से मानसिक तनाव की स्थिति में भी वो आ जाते हैं। फिर देखो भूमि हस्तांतरण से उनके पोषण का आधार छिन जाता है, जिससे वे भुखमरी की स्थिति में पहुँच जाते हैं और स्वास्थ्य संबंधी कई समस्याएँ उत्पन्न होती है। फिर देखो भूमि से भावनात्मक लगाव के कारण असंतोष का उद्भव होता है, जिस जिस जिसने क्षेत्रवाद, नक्सलवाद जैसी समस्याओं का प्रादुर्भूत किया है। कई बार गवर्नमेंट जो कि उनकी लैंड को विकास के नाम पे ले लेती है, डेवलपमेंट करने के लिए कि हम यहाँ से सड़क निकालेंगे, हम यहाँ पे फैक्ट्री लगाएंगे, ये सब चीज़ें, तो उनके लैंड को ले लेती है। तो इससे क्या होता है, उनका जो कि भूमियों से भावनात्मक लगाव होता है, जिससे उनमें जो कि असंतोष उत्पन्न होता है और वो जो, जो उसका परिणाम क्या होता है, क्षेत्रवाद बढ़ जाता है। उस एरिया में नक्सलवाद की घटनाएँ देखने को मिलती हैं, लोग अधिक से अधिक जो कि नक्सलवाद में शामिल होना शुरू कर देते हैं। तो इस तरह की घटनाएँ भी हमको देखने को मिलती हैं भूमि हस्तांतरण से, ठीक है। भूमि हस्तांतरण के तरीके देखते हैं, मतलब किस कैसे जो कि किसके इनका जो जनजाति समाज का भूमि है वो जो कि कोई गैर जनजाति लोग ले लेते हैं, ठीक है। उसका तरीका देखिए क्या क्या यहाँ पे बता रहा है। देखो पहला तरीका बता रहा है बिक्री और भू अधिग्रहण के कपटपूर्ण तरीकों द्वारा। मान लो गैर जनजातीय लोगों ने जनजातीय भूमि का अधिग्रहण किया है, मान लो कोई गैर जनजाति है, ठीक है, उन्होंने इनको कुछ कर्ज में लोन दिया, अब ये लोन नहीं चुका पाया तो इसके बदले में इसने क्या किया, उसका जो कि भूमि हड़प लिया। इस तरह की बात, मतलब कपटपूर्ण तरीके से उनकी भूमि को कब्जा कर लिया है, ठीक है। दूसरा देखो, उधार दिए गए पैसे पर अत्यधिक ब्याज साहूकारों द्वारा लिया गया है, इसके बदले में उनकी ज़मीनों पर कब्जा कर लिया। वही पहला पॉइंट ही एक तरह से कलो रिपीट है, थोड़ा सा यहाँ पे एक्सप्लेन कर दिया है। फिर से <clears throat> थर्ड पॉइंट देखो, गैर जनजाति लोग आदिवासी खेती या नौकर के नाम ज़मीन खरीद लेते हैं जिस पर व्यवहारिक रूप से उन्हीं के स्वामित्व का बना रहता है। मान लो जो गैर जनजाति या साहूकार लोग हैं वो क्या करते हैं, जो आदिवासी खेती या नौकर होते हैं, जो आदिवासी होते हैं, जो उनके यहाँ जो खेतों में काम करते हैं, उनके नाम पे ज़मीन ले लेते हैं, लेकिन व्यवहारिक रूप में जो कि वो ज़मीन किसके नाम पे होता है, वो जो साहूकार है उसके नाम पे होता है। व्यवहारिक में उसका उसका मालिकाना हक वो चलाता है, लेकिन कागजी तौर पर जो कि ये होता है जो उनका नौकर होता है, ठीक है। तो इस तरह से भी देखो कागज़ पे तो दिखेगा कि जो ज़मीन है वो जन, जनजातियों के पास है, लेकिन वास्तव में किसके पास होता है, जो साहूकार है उनके पास होता है। तो इस तरह से भी उनकी ज़मीनों का अधिग्रहण किया जा रहा है। फिर देखो, आदिवासी के द्वारा गैर आदिवासी को गोद लेने के रूप में हस्तांतरण के कारण भी आदिवासियों के पास भूमि की कमी है। देखो ये तो मानो बहुत रेयर केस है कि कोई आदिवासी है जो गैर आदिवासी को गोद ले ले और उसके बाद जो कि उसकी संपत्ति उस जो गैर आदिवासी को गोद लिया उसके पास चली जाए, तो बहुत रेयर केस है, बहुत कम देखता है ये, लेकिन फिर भी एक कारण है, ठीक है। देखो मुख्य कारण यहाँ पे दिखाई दे रहा है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको तो पहले लिखना चाहिए। सिंचाई, औद्योगिक औद्योगिक ऊर्जा आदि से संबंधित परियोजनाओं, जो भी योजनाएं चलती हैं या संस्थानों के लिए सरकार द्वारा भूमि अधिग्रहण से भी जनजातीय भूमि के भूमि उनके पास से चली जाती है। देखो जब सरकार जो कि भूमि लेती है ना तो बहुत बड़ी मात्रा में भूमि लेती है, पूरा पूरा गांव निकल जाता है, दो चार गांव आसपास के कबीले जो इतने होते हैं सब के सब जो कि गवर्नमेंट अपने कब्जे में ले लेती है, फिर उनको जो कि रिलोकेट करने की बात करती है। पर ये जो अब ज़मीनी हकीकत पर देखोगे तो पूरी तरह से ठीक से रिलोकेट नहीं किया था, केवल कुछ ही लोगों का रिलोकेशन किया था, बाकी लोग वैसे ही अपना जीवन यापन करते रहते हैं, घूमते फिरते रहते हैं, ठीक है। तो ये भी एक काफ़ी बड़ी समस्या रही है उनके भूमि हस्तांतरण के तरीकों में। तो ये ये कुछ हमने तरीके देखे कैसे उनसे उनकी भूमि छीन जा रही है, ठीक है। अब देखो इसके कुछ कारण देख लो। कारण वही जो हमने पहले पढ़ा है कि इनमें गरीबी और ऋणग्रस्तता है, मतलब कर्ज जाल में फंस जाते हैं। आदिवासियों में अशिक्षा और जागरूकता का अभाव है, इसलिए जो कि इसलिए उनकी ज़मीन जो कि हड़प लेते हैं साहूकार लोग, ठीक है।
और देखो नेक्स्ट पॉइंट क्या कह रहा है, थर्ड वाला पॉइंट आपसे कह रहा है कि <clears throat> साहूकारों द्वारा शोषणकारी एवं कपटपूर्ण तरीकों का प्रयोग करके भूमि अपने पक्ष में हस्तांतरण करवा लेता, ठीक है, ये भी एक तरीका है। फिर और देखो क्या कह रहा है, भू कानूनों में कमियों के कारण भी उनकी भूमि का हस्तांतरण हुआ है। जो जो भू कानून भू कानून है, मतलब भूमि से संबंधित जो कानून है उसमें बहुत सारी खामियां रह गई हैं, उसके कारण भी उनके भूमि का हस्तांतरण हुआ है। जैसे देखो इसमें कुछ एग्जाम्पल बता रहा है, अब ये जो एग्जाम्पल बता रहा है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है, आप इसको जरूर मेंशन कीजिएगा। जैसे कुछ राज्यों में कानूनी प्रावधान केवल अनुसूचित क्षेत्रों के लिए लागू है और इन क्षेत्रों से बाहर रहने वाली जनजातियाँ इन कानून सुरक्षाओं से वंचित है। मतलब जो कानून बनाए गए कुछ राज्यों द्वारा वो केवल अनुसूचित क्षेत्र में जो जनजाति थे उनके लिए आते हैं और बाकी उस राज्य में जो और अनुसूचित क्षेत्र से अलावा और कहीं जनजातियाँ रहती है तो उनके संबंध में कोई कानूनी प्रावधान है भी नहीं, ठीक है, उनको सुरक्षा देने के लिए। तो इस तरह से भी आप कह लो। दूसरा देखो, साक्ष्य के रूप में कानूनी दस्तावेज का महत्व देना, जिस जबकि देखो जनजातियों के पास ये चीज़ें उपलब्ध नहीं होती क्योंकि वो पढ़े लिखे हैं नहीं, उनको इसका महत्व नहीं पता है, वो डॉक्यूमेंट कहाँ कलेक्ट करके रखते हैं, ठीक है। तो जबकि हमारी जो जुडिशरी सिस्टम है या फिर कल गवर्नमेंट है वो कागज़ की का जो कागज़ पे लिखा होता है उसी को सही मानती है, बाकी भले वो जानते हो कि ये इसी की ज़मीन है फिर भी वो उसको नहीं एक्सेप्ट करेंगे, मतलब सबूत के अभाव में उनकी ज़मीन उनसे छीन लेना। फिर देखो और क्या है नेक्स्ट पॉइंट, एक सेकेंड, हम्म हमने ए और बी देख लिया। फिर देखो नेक्स्ट पॉइंट देखा बता रहा है सरकार एवं अन्य संस्थाओं द्वारा सरकारी उद्देश्यों के लिए जनजातीय भूमि का अधिग्रहण भी जनजातियों के लिए एक समस्या के रूप में सामने आया है, ठीक है। तो यहाँ पे इसके कुछ हस्तांतरण के कारण भी देख लिए, वही सब बातें रिपीट हो रही है फिर से, कुछ खास नहीं, एक दो पॉइंट केवल इसमें नया था। फिर देखो स्वतंत्र भूमि हस्तांतरण को रोकने के लिए कुछ प्रयास प्रयास क्या किए गए। स्वतंत्रता प्राप्ति के तत्काल बाद केंद्र और विभिन्न राज्यों द्वारा इस दिशा में कई कानून बनाए गए। जैसे जैसे देखो कुछ राज्यों ने अपने अपने कानून बनाए। आंध्र प्रदेश अनुसूचित क्षेत्र हस्तांतरण विनियम उन्नीस सौ इकसठ, उड़ीसा ने भी इसी संबंध में कानून बनाए, मध्य प्रदेश में ने भी इस संबंध में कानून बनाए, ठीक है। और देखो संविधान द्वारा क्या प्रावधान किया गया है, संविधान में देखो संविधान के अनुच्छेद 19 के खंड पाँच में आदिवासी क्षेत्र में बाहरी क्षेत्र के लोगों का आने अथवा बसने पर प्रतिबंध लगाने संबंधी प्रावधान किया गया। इससे जो कि उनकी भूमि हस्तांतरण पर रोक लगेगा। अगर बाहरी लोग वहाँ पे आके लैंड खरीदेंगे नहीं, वहाँ पे बसेंगे नहीं, तो जो वो लैंड है वो जो आदिवासी लोग हैं या जनजातीय लोग हैं उन्हीं के पास रहेगा, ठीक है। ये हमारा संविधान में प्रावधान किया गया है। फिर देखो विभिन्न अधिनियमों के द्वारा ऋणग्रस्तता की समस्या के रूप में शोषण को नियंत्रित करने तथा अन्य वैकल्पिक संस्थाओं द्वारा कम ब्याज दर पर ऋण प्रदान करने की व्यवस्था की गई है। मतलब उनको अधिक से अधिक ब्याज वाला ऋण ना लेना, लेना पड़े। जो गवर्नमेंट की संस्थाएं हैं जो कम से कम ब्याज पर ऋण दे रही है उनसे जो कि अपना ब्याज ऋण लेकर अपना काम चलाएं, जिससे उनकी भूमि जो कि हस्तांतरित नहीं होगी। फिर देखो विभिन्न विकास योजनाओं एवं संरक्षणात्मक भेदभाव की नीति द्वारा जनजातीय विकास के प्रयास जारी हैं। फिर देखो कानूनी प्रावधानों द्वारा गैर जनजातियों को हस्तांतरित हस्तांतरित जो भूमि है उसे पुनः जनजातियों को वापस दिलाने का प्रयास किया जा रहा है, किस आधार पे, कानूनी आधार पे। तो ये भी कुछ ऐसे प्रयास किए गए जिससे उनके जो कि आ, उनके जो भूमि है वो उनको वापस मिल जाए और वो जो है हस्तांतरित ना हो। अब देखो मूल्यांकन की बात करते हैं। उपरोक्त प्रयासों के दौरान निश्चित तौर पर भूमि हस्तांतरण को नियंत्रित करने में कुछ सफलता मिली है, परंतु यह भी यह अभी भी पर्याप्त नहीं है। प्रयासों की अपर्याप्तता का कारण देखो, जो ये प्रयास किए गए वो पर्याप्त नहीं, क्यों, उसका क्या कारण बता रहे हैं कि कानूनों में निहित कमियां, कानूनों के सफलतापूर्वक क्रियान्वयन हेतु राजनीतिक इच्छा शक्ति का अभाव, साथ ही जटिल महंगी न्याय परिदान व्यवस्था, गरीबी, बेरोजगारी और ऋणग्रस्तता आदि की विद्यमान विद्यमानता ने भूमि हस्तांतरण की समस्या को पूर्ण उन्मूलन के लक्ष्य से काफ़ी दूर रखा है। ये सभी प्रॉब्लम जो कि जो आपका है, ये सभी जो प्रॉब्लम्स है, इन्हीं की वजह से जो कि भूमि हस्तांतरण की जो समस्या है उसके उन्मूलन का जो लक्ष्य रखा गया है उससे हम हमें काफ़ी दूर रखा है। ठीक है, तो इस तरह की बात की। अब देखो कुछ प्रयास क्या करने किए जाने चाहिए उसकी बात क्या कर रहे हैं यहाँ पे ना, कि ताकि इनकी जो समस्याएं हैं वो दूर हो सके। फिर देखो जनजातियों की, पहला पॉइंट क्या है, जनजातियों की भूमि का गैर जनजातियों को हस्तांतरण पर रोक लगाने के लिए कानूनों की समीक्षा की जाए। मतलब जो कानून बनाए गए उसका फिर आप ऑडिट कीजिए, उसको समझिए कि कितना ये सफल है कितना असफल है, और जो इसमें कमियां लगी उसको दूर करने के प्रयास किया जाए। ठीक है, ऐसे पुराने मामले का सर्वेक्षण किया जाए जिन्हें न्यायालय में उठाया जा सकता है और जिसमें जनजातियों को न्याय दिलवाया जा सकता है। ओके, थर्ड करें अनुसूचित क्षेत्रों में अगले पंद्रह वर्ष में भूमि अभिलेख चरणबद्ध तरीके से पूरा किया जाए ताकि पता चले कि कौन सी भूमि किसके पास है, चाहे वो कानूनी तौर पर या गैर कानूनी तौर पर। ठीक है, ये भी अच्छी एक सुझाव है। जनजाति महिलाएं जिन्होंने गैर जनजाति व्यक्ति से विवाह किया हो या उसके साथ रह रही हो के माध्यम से होने वाले भूमि हस्तांतरण पर निषेध किया जाए। ठीक है, एक ये भी बात है। फिर नेक्स्ट पॉइंट देखो, जनजातियों में ऋणग्रस्तता की जो समस्या है इसके समाधान की दिशा में आवश्यक प्रयास किए जाएं और ऋण बकाया की वसूली के लिए भूमि अधिग्रहण का निषेध किया जाए। मतलब अगर आपका कोई जनजाति ऋण ले लिया है और आप उसको वो अपना जो कि ऋण जो कि आपको चुका नहीं पा रहा है तो आप उसके बदले में भूमि नहीं ले सकते, ऐसा कुछ कानूनी प्रावधान किया जाए। ठीक है, आप भले कुछ करिए उसको, उससे वो कैसे भी ऋण देगा पर आप उसकी भूमि को अधिग्रहण नहीं कर सकते। तो इस तरह के भी प्रयास किए जाने चाहिए ताकि उनका जो भूमि अधिग्रहण है वो रुक सके। अब नेक्स्ट पॉइंट हमारा एकीकरण एवं स्वायत्तता के मुद्दे। हमारा जो ये अगला टॉपिक है एकीकरण एवं स्वायत्तता के मुद्दे। देखो इसमें हम मुख्य रूप से यही बात करेंगे कि जो जनजाति समाज आए उसमें कुछ न कुछ असंतोष रहा है भारतीय समाज को लेके या भारतीय समाज की नीतियों को लेके, जिससे वो जो कि भारतीय समाज के संबंध समक्ष जो कि कुछ चुनौतियाँ पेश कर रहा है। जैसे कौन सी चुनौतियाँ, जैसे वो स्वायत्तता की अधिक और मांग कर रहा है, उसमें जो कि क्षेत्रवाद की भावनाएं पनप रही है और उसमें जो कि अलगाववाद की भावना भी आ रही है, जिस जो भारतीय जो भारतीय समाज है यानी जो हमारी अखंड भारत है, अखंड भारत देश है, उसके एकीकरण में जो कि बाधक के रूप में ये सारी चीज़ें हम लोग के समक्ष आज देखने को मिल रही है। तो मुख्य रूप से हम जो कि ये एकीकरण स्वायत्तता के मुद्दे जो की बात है इसमें इन्हीं सब टॉपिक की बात करेंगे, इसके क्या कारण थे और इसमें क्या-क्या बातें हमारे सामने हैं। ठीक है, तो चलो शुरू करते हैं एकीकरण स्वायत्त के मुद्दे, इस टॉपिक को देखते हैं यहाँ पे।
थोड़ा सा जूम कर लेते हैं, आपको बेहतर हो जाएगा। हम्म देखो, अंग्रेजी शासन काल में बाह्य जगत के साथ संपर्क से विभिन्न जनजातीय समस्याएं उत्पन्न हुई, जिनके समाधान हेतु अंग्रेजों द्वारा किया गया प्रयास संतोषजनक नहीं रहा है और समस्याएं निरंतर बढ़ती गई हैं। ठीक है, ये तो थोड़ा सा बैकग्राउंड की बात यहाँ पे बता रहा है। स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात जनजातियों की समस्याओं के समाधान एवं जनजाति विकास के लक्ष्य को प्राप्त करने हेतु औपनिवेशिक जनजाति नीति को खारिज करते हुए हमने जो कि एकीकरण की नीति को प्रस्तावित किया, जो जनजाति को उनकी निजाति पहचान बना बनाए रखते हुए उन्हें विकास की मुख्यधारा में शामिल किए जाने पर बल दे रहा है। मतलब जो अंग्रेजों की नीति थी उसको हमने खारिज कर दिया और एकीकरण की नीति को इस तरह से अपनाया कि उनकी जो निजाति पहचान है वो बने रहते हुए भी वो भारतीय समाज के मुख्य धारा में जुड़ सके। ठीक है, फिर देखो, समानता एवं परस्पर सम्मान के आधार पर जनजातीय आबादी के की भारत की शेष आबादी के साथ एकीकरण की यह नीति, जो ये नीति थी हमने अपनाई थी आज़ादी के बाद, इसको जो कि सर्वाधिक मान्यता प्राप्त है। एकीकरण की यह नीति सर्वाधिक तर्कसंगत, लोकतांत्रिक और विविधता युक्त भारतीय समाज के अनुकूल है, जन जो न केवल भारतीय समाज की विविधता को बनाए रखते हुए भारतीय समाज के भारतीय समाज का भारतीय जनजातियों का विकास करने में सक्षम है, बल्कि वैश्वीकरण के वर्तमान दौर में उत्पन्न पहचान के संकट के समाधान का भी ये प्रयोजन करता है। मतलब कि एक तरह से आप देखो, जो ये उनकी पहचान, निजाति जो पहचान उसको बनाए रखते हुए मुख्य धारा में लाना है, तो जो इसमें आप देखो कि ग्लोबल स्तर पर पहचान का संकट बना हुआ है, एक तरह से इसका भी निवारण ये नीति कर रहा है। ठीक है, जो हमने स्वतंत्रता के बाद अपनाई थी। अब देखो, ये थोड़ा थोड़ा बैकग्राउंड हम लोग थोड़ा देख रहे हैं, अभी आगे मुख्य बातें यहाँ पे आएगी। ठीक है, आधुनिक भारत में जनजाति पहचान मुद्दा इसलिए, एक सेकेंड, हाँ, आधुनिक भारत में जनजाति पहचान मुद्दा इसलिए बन गई है क्योंकि अब ये समूह बहुसंस्कृतिवाद और एकाधिक संस्कृति के सहअस्तित्व पर जोर देने लगे। देखो, इस समय जो कि आज देखोगे, आज के समय में जनजाति का पहचान का मुद्दा इसलिए और ज़्यादा उभर के आ रहा है क्योंकि अब ये जो जनजाति है अपने आप में तक सीमित नहीं है, ये जो कि बहुसंस्कृति यानी अधिक से अधिक संस्कृतियों को अपना रहे हैं और एक से अधिक संस्कृतियों के सहअस्तित्व पर जोर दे रहे हैं। तो जब ये दूसरे की संस्कृति को अपना रहे हैं तो इनकी संस्कृति के भी खतरा जो कि समझ में आ रहा है सामने, इसीलिए जो कि पहचान का मुद्दा आज के समय में जनजाति समाज में बना हुआ है। वे अपनी संस्कृति को खोना नहीं चाहते क्योंकि यही उनकी पहचान है और और देखो ये साथ ही विकास की धारा में बहना भी चाहते हैं। एकीकरण की यह नीति इस पहचान की समस्या का समाधान प्रस्तुत करती है। एकीकरण की उपरोक्त नीति की तरह जनजाति जनजातीय विकास के लिए संविधान एवं कानून के माध्यम से तथा विभिन्न कार्यक्रमों के माध्यम से अनेक प्रयास किए गए। मतलब जो हमने ये नीति बनाई है उसके लिए जो देखो संवैधानिक माध्यम से और कानूनों के माध्यम से तथा विभिन्न योजनाओं के माध्यम से ये नीति को सफल बनाने का प्रयास किया गया है। देखो क्या क्या जनजाति समुदाय की स्थिति में जिससे काफ़ी सुधार संभव हुआ है। देखो क्या क्या प्रयास किया गया था। जनजाति समुदाय में शिक्षा के स्तर में वृद्धि हुई है, जैसे मीणा, गारो, खासी आदि जनजातियाँ, इसमें देखो शिक्षा का स्तर काफ़ी बढ़ चुका है। ठीक है, आज विभिन्न जनजातियाँ आरक्षण का लाभ प्राप्त करके विभिन्न पदों पर कार्यरत है और और उनकी आर्थिक स्थिति के साथ साथ सामाजिक स्थिति में भी सुधार हुआ है, जो हमने मतलब आज़ादी के बाद प्रयास किए, ये उसी का परिणाम है। और कुछ प्रयास किए हमने, देखो देखो आरक्षण जो उनको मिला है तो उससे क्या है, जनजाति समुदाय के लोगों को राजनीतिक सत्ता में सहभागिता सुनिश्चित की गई है। वो अपनी समस्याओं को ठीक रख पाने और राष्ट्रीय विकास की धारा में अपने को जोड़ पाने में सक्षम हुए हैं। फिर देखो, जनजाति समुदाय के लोगों को आर्थिक समृद्धि एवं राजनीतिक सशक्तिकरण के कारण उनके जीवन स्तर में सुधार हुआ है तथा सत्ता, जिससे वो जो कि सत्ता के विकेंद्रीकरण का लाभ उठा पा रहे हैं। देखो, ये कुछ उपलब्धियाँ हमारी रही हैं जो हमने प्रयास किया उनके एकीकरण के लिए। परंतु अभी क्या बोले आगे, परंतु उपरोक्त उपलब्धियाँ जो कि पर्याप्त नहीं माना जा सकता, यह न केवल अपेक्षा से बहुत कम है बल्कि असंतुलित विकास को भी परिलक्षित करती है। असंतुलित विकास कैसे, देखो आज भी जनजातियों का शिक्षा स्तर अन्य समूहों की तुलना में निम्न है, क्योंकि अभी भी देखोगे थर्टी नाइन परसेंट के आसपास जनजाति समाज में शिक्षा का स्तर है और कहीं कहीं तो ये तो और भी कम है, मतलब निरक्षरता काफ़ी ज़्यादा है, जैसे कोरक और बैगा जन, जनजाति में देखने को मिलता है। ठीक है, सरकारी नौकरियों एवं राजनीतिक क्षेत्रों में आज भी इनका प्रतिनिधित्व बहुत कम है, जो जो इनको जो कि राष्ट्र की मुख्य धारा के साथ एकीकरण होने में बाधक बन रहा है और इनके बाधक बन रहा है, जो कि संतोषजनक इनके लिए नहीं है। और भी देखो, आज भी आज भी देखो जनजाति समाज जो कि परंपरागत समाज और परंपरागत रूढ़ियों से काफ़ी ग्रस्त है, इसलिए इनमें जो कि जागरूकता का अभाव देखा जाता है। इनकी ज़मीनों पर गैर जनजातियों के बीच हस्तांतरित, इनकी जो ज़मीन है वो जो गैर जनजाति लोग हैं वो जो कि लिए हड़प हड़प रहे हैं और जो इनको विकास कार्यक्रम का पूरा लाभ भी उठाने में ये सक्षम नहीं है। क्यों नहीं सक्षम है? क्योंकि इनमें जागरूकता का अभाव है, इसलिए जो कि ये विकास कार्यक्रम का भी लाभ नहीं उठा पा रहे हैं। साहूकार इनका शोषण कर रहे हैं, इनकी ज़मीन इनकी जो ज़मीन है उसको उसको हड़प रहे हैं और ये अपने राजनीतिक अधिकारों से भी वंचित है। क्यों? क्योंकि इनके अंदर जो जागरूकता का अभाव है और ये रूढ़ियों से अभी भी ग्रसित है, इसी कारण से। ठीक है, अभी भी बहुत से जनजाति को में, में आप ये मुख्य विशेषता, ये जो विशेषता थी अब रूढ़ी रूढ़िग्रस्तता वो अब देखने आज भी देखने को मिलती है। फिर देखो नेक्स्ट पॉइंट क्या करा है, जनजातीय क्षेत्रों में जो विकास हुआ है इसका लाभ कुछ क्षेत्रों की जनजाति जैसे राजस्थान की मीणा द्वारा अधिक प्राप्त किया गया है, जबकि आज भी कई जनजातियाँ जो कि जंगली जीवन व्यतीत करी है और उनका सामाजिक आर्थिक स्थिति अत्यंत पिछड़ा हुआ है। तो मतलब जो ये विकास हुआ है वो असंतुलित विकास हुआ जनजाति समाज में। ठीक है, किसी एक जाति, किसी एक जनजाति ग्रुप का ज़्यादा हो गया, जबकि किसी एक जनजाति ग्रुप में कुछ भी विकास देखने को नहीं मिलता हमें। ठीक है, वही बात कर रहा था चौथे पॉइंट में। फोर्थ पॉइंट देखो, जो जनजातियाँ समृद्ध एवं शक्तिशाली हैं उस जनजाति समुदाय का एक बड़ा भाग आज भी विकास कार्यक्रम से, मतलब वो तो विकास कार्यक्रम का लाभ ले रही है, लेकिन जो उसके अलावा जो जनजातियाँ जो समृद्ध नहीं, शक्तिशाली नहीं है, वो विकास कार्यक्रम से वंचित है। ठीक है, और पिछड़ा हुआ आज भी है वो। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखो क्या कहता है, सिक्स्थ पॉइंट में कहता है विकास के अधिकांश योजनाएं केंद्र द्वारा बनाई गई है, जिसमें क्षेत्र की समस्या को ध्यान में नहीं रखा गया, फलतः विकास कार्यक्रम पूरी तरह से असफल हो चुकी है, मतलब पूरी तरह से सफल नहीं रही है। क्यों? क्योंकि इसमें जो कि जो स्थानीय लोग हैं या उनसे जो कि उनकी मतलब सहभागिता इसमें नहीं ली गई है।
अब देखो, उपरोक्त तथ्यों से स्पष्ट है कि जनजातीय विकास अपने अपेक्षित लक्ष्य से दूर एवं असंतुलन से परिपूर्ण है। विकास का लाभ अगर मिला भी होता तो इसने एक ऐसे अभिजन वर्ग को उत्पन्न किया है जो आज मिलने वाले सभी लाभों को हड़प रहा है। इस स्थिति में जनजातियों में असंतोष उत्पन्न किया है। ये असंतोष जो कि जनजातियों में इसका परिणाम क्या हुआ, जनजातियों में जो कि स्वायत्तता की मांग, अलगाववाद और क्षेत्रवाद और नक्सलवाद के रूप में हमको इसका परिणाम देखने को मिला मिला है। जो ये असंतुलित विकास हो रहा है या फिर कम विकास हो रहा है, उसका ये परिणाम वो मतलब इस तरह से अपने असंतोष को व्यक्त कर रहे हैं, स्वायत्तता की मांग करके, अलगाववाद की मांग करके, क्षेत्रवाद की मांग करके, ठीक है। अब ये जो इनके कुछ मांग है, इस तरह की इनमें जो भावनाएं विकास कर रही हैं, इसको थोड़ा डिटेल्स देखेंगे। स्वायत्तता की मांग, अलगाववाद की मांग और क्षेत्रवाद की मांग में, ठीक है। चलो देखते हैं स्वायत्तता की मांग के संदर्भ में जनजाति समाज में क्या कैसी समस्याएं रही हैं, ठीक है। स्वायत्तता की मांग से तात्पर्य किसी संघ या राज्य के किसी क्षेत्र द्वारा अन्य क्षेत्रों की अपेक्षा अधिक सत्ता, अधिकार या स्वायत्तता की प्राप्ति करना है, की मांग है, ठीक है। मतलब किसी, मान लो कोई राज्य का क्षेत्र है, ये क्षेत्र चाहता है कि मुझे इस क्षेत्र से ज़्यादा अधिक सत्ता मिले, अधिक जो कि पावर मिले और अधिक स्वायत्तता मिले, ठीक है। इस तरह की मांग को जो कि स्वायत्तता की मांग कहते हैं। अब देखो, यह मांग संघ या राज्य के अंग के रूप में बने रहते हुए की जाती है। यह स्वायत्तता परिषद के गठन की मांग या या पृथक राज्य के मांग के रूप में अभिव्यक्त होती है। देखो, जो स्वायत्तता की मांग होती है, ऐसा नहीं कि वो किसी राज्य को ये नहीं बोलते कि हम आपकी कंट्री से अलग होकर अपनी जो कि स्वायत्तता मांग रहे हैं, नहीं, हम आपकी कंट्री में ही जुड़े रहेंगे, मतलब जो इंडिया है उसी के साथ जुड़े रहेंगे। आप मुझे स्वायत्तता दीजिए, एक अलग से स्वायत्तता परिषद का गठन कर दीजिए, या फिर एक अलग राज्य हम, हमारी जो मांगे हैं उसके लिए एक अलग राज्य का निर्माण कर दीजिए जो हमारे लिए राज्य होगी, ठीक है। इस तरह से जो कि अपनी स्वायत्तता की मांग को अभिव्यक्त ये करते हैं इस, इन तरह से मांगों से, ठीक है। अब देखो आगे, जनजाति समूहों द्वारा भारत में स्वायत्तता की मांग यद्यपि औपनिवेशिक जनजाति नीति का परिणाम रही है, मतलब जो अंग्रेज आए थे उनकी जो नीति रही है उसी के आधार पर जो कि स्वायत्तता की मांग रही है, क्योंकि उन्हीं के समय में जो कि बहुत सारे जो जनजाति समाज है उनमें हस्तक्षेप बहुत ज़्यादा बढ़ा, उनके भूमि से बेदखली उनका किया गया, उनका शोषण किया गया, तो इससे जो कि उनमें असंतोष व्याप्त हुआ और उससे जो कि स्वायत्तता की मांग उसी समय से भारत में देखी जा रही है जनजातियों द्वारा। जनजातियों द्वारा स्वायत्तता की इस मांग और इसके लिए किए जा रहे आंदोलन को भारत में विभिन्न क्षेत्रों में देखा जाता है। देखो, जो जनजाति जो स्वायत्तता की मांग करे ना, उसको विभिन्न क्षेत्रों में हम देख सकते हैं। तो विभिन्न क्षेत्रों को हम बांट देते हैं, जैसे उत्तर पूर्व के क्षेत्र में देखते हैं किस तरह से स्वायत्तता की मांग हो रही है। तो उत्तर क्षेत्र, उत्तर पूर्व क्षेत्र में देखोगे जनजाति में उपजे असंतोष के कारण उत्तर पूर्व क्षेत्र में बहुत पहले से ही अस्थिरता की स्थिति चली आ रही है। इस इस क्षेत्र में विभिन्न जनजाति समूह अपनी सुरक्षा के कारण स्वायत्तता की मांग कर रहे हैं, ठीक है। उनको जो कि असुरक्षा का महसूस हो रहा है, इसलिए जो कि वो स्वायत्तता की मांग करते हैं। जैसे देखो कुछ पॉइंट देखते हैं, जैसे देखो असम में अगर आप देखोगे तो असम में क्या हुआ है, <clears throat> Assam में भी स्वायत्तता की मांग उठी थी। देखो आज़ादी के बाद असम सरकार द्वारा असमी भाषा के प्रयोग के विरोध में पूरे राज्य स्तर पर प्रदर्शन एवं दंगे हुए हैं। मतलब असमी भाषा के प्रयोग, ऐसा बोला गया कि हम असमी भाषा का प्रयोग नहीं करेंगे असम की सरकार द्वारा, तो इसके विरोध में जो कि पूरे राज्य स्तर पर जो कि प्रदर्शन और दंगे, मतलब किसी हिंदी या अंग्रेजी भाषा को यहाँ पे थोपने की बात की गई थी। तो इस पर जो कि पूरे पूरे राज्य में आपको दंगे देखने को मिले थे, पूरे राज्य स्तर पर इसका विरोध किया गया था। इसके परिणाम स्वरूप क्या हुआ, एक जनजाति राज्य की जगह पर असम को काटकर तीन जनजाति राज्यों में गठन किया गया, मतलब असम का तीन राज्यों में डिवीजन हो गया। देखो ये एक हुआ। दूसरा इसमें इसी में एक पॉइंट देख लो, मेघालय राज्य के गठन की भूमिका 1923 में स्थापित खासी नेशनल काउंसिल की रही है। मतलब आज़ादी के पूर्व से ही जो कि एक अलग स्वायत्त राज्य की मांग चल रही थी, तो ये 1923 से ही देखो जब अंग्रेज से तब की बात कर रहे हैं, खासी नेशनल काउंसिल की स्थापना की गई थी, जिसके नेतृत्व में आज़ादी के पहले से ही स्वायत्तता की मांग हेतु खासी आंदोलन चलाया जा रहा था। तो इस तरह से भी आप देखोगे नॉर्थ ईस्ट में जो कि स्वायत्तता की मांग चल रही थी। और देखो उसके बाद बोल रहा है उन्नीस सौ बहत्तर के बाद भी स्वायत्तता की मांग समाप्त नहीं हुई, जो असम में जो कि तीन राज्य बन गए उसके बाद भी जो कि असम में जो कि स्वायत्तता की मांग खत्म नहीं हुई। असम के करबी और दिमसा जो समुदाय थे, ये नाम याद रखना, असम के करबी और दिमसा समुदायों ने अपने लिए पृथक राज्यों की मांग की, जिनको संतुष्ट करने के लिए करबी एवं दिमसा समुदायों को जिला परिषद के अंतर्गत स्वायत्तता दी गई। मतलब इनके लिए एक जिला परिषद का गठन किया गया और इस आधार पर इनको जो कि कुछ और विशेष अधिकार दिए गए। ठीक है, तो देखो ये आपका असम में उन्नीस सौ बहत्तर में फिर चला था, उसी पे बात कर रहा है। फिर देखो ब्रह्म नदी, ब्रह्मपुत्र नदी के उत्तर में रहने वाले जो बोडो जनजाति है, उन्नीस सौ सड़सठ से all Bodo student student union इन्होंने गठन किया था। नाइनटीन सिक्सटी सेवन जो बोडो जनजाति उन्होंने ऑल बोडो स्टूडेंट यूनियन का गठन किया तथा Plains tribal council of Assam के गठन के साथ पृथक उदयांचल राज्य की मांग को लेकर कानू सन्याल के नेतृत्व में बोडो आंदोलन चलाया गया। देखो बोडो आंदोलन चलाया गया जिसमें एक पूरा पूरा अलग राज्य की मांग की गई, जो क्या था उदयांचल राज्य नाम का राज्य की मांग की गई थी। ठीक है, चूँकि इस आंदोलन का परोक्ष उद्देश्य निजाति पहचान स्थापित करना था, फलतः इसकी परिणति कई तरह की सहायता देने के रूप में हुई। जैसे इनको सर्वप्रथम भाषाई सहायता प्रदान की गई, तत्पश्चात उन्नीस सौ तिरानवे जो कि इनको बोडो पर्वतीय परिषद के रूप में स्वायत्त परिषद का गठन किया गया। ठीक है, राजनीतिक सहायता प्रदान की गई जिसके माध्यम से बोडो लोगों, जो बोडो लोग थे उनको जो कि स्वशासन का अधिकार दिया गया और ये अधिकार देकर इनके जो पृथक राज्य की मांग थी उसको समाप्त की गई। तो एक तरह से देखो इनको जो काफ़ी इनकी डिमांड मांगी गई, जो इनकी स्वायत्तता की डिमांड थी उसको पूरी की गई और अलग राज्य की मांग को खारिज किया गया, तो उनको काफ़ी ज़्यादा स्वायत्तता दी गई। ठीक है, बोडो जनजाति में, बोडो जनजाति में भी इस तरह के जो कि आपको आंदोलन देखने को मिले थे। इसी तरह देखो पश्चिम बंगाल का भी एग्जाम्पल है। पश्चिम बंगाल के उत्तरी भाग में दार्जिलिंग, कालिम्पोंग, कुर्सियांग और सिलीगुड़ी की जनजाति द्वारा इन क्षेत्रों को मिलाकर गोरखालैंड की मांग की गई थी। ठीक है, जिसके लिए गोरखा नेशनल लिबरेशन फ्रंट की भी स्थापना की गई थी और आंदोलन प्रारंभ, इसके संबंधित जो कि आंदोलन प्रारंभ किया गया था। तब इसके परिणाम क्या हुआ, उन्नीस सौ सतासी में गोरखा स्वायत्त परिषद का गठन किया गया, जिसके माध्यम से गोरखा लोगों को स्वशासन का अधिकार देकर पृथक राज्य की मांग को समाप्त किया गया। तो पश्चिम बंगाल में, असम में, नागालैंड में, मेघालय में आपको इधर जो उत्तर पूर्वी राज्यों में काफ़ी जगह जो कि देखने को मिलेगा। अब उत्तर पूर्वी राज्यों से हटकर देखते हैं अन्य क्षेत्रों में कहाँ कहाँ जो कि इस तरह की स्वायत्तता की मांग की गई। तो झारखंड में आप देखोगे तो जो छोटा नागपुर का एरिया वहाँ की बात करें, छोटा नागपुर की जनजातियों में व्याप्त असंतोष ने उनको अलग झारखंड राज्य की मांग के लिए प्रेरित किया। मुख्यतः झारखंड मुक्ति मोर्चा के नेतृत्व में इसके लिए एक लंबे समय तक आंदोलन चलाया गया। फलतः 2000 ईस्वी में झारखंड पृथक राज्य के रूप में संगठित हुआ। तो एक झारखंड मुक्ति मोर्चा का नेतृत्व लंबे समय तक चला, जिससे परिणामस्वरूप क्या हुआ, झारखंड एक अलग राज्य बना इनकी सहायता के लिए, ठीक है। मध्य प्रदेश में इसी तरह देखो, गोंड जो नेता थे उनके द्वारा जो कि इस तरह का आंदोलन चलाए गए, गोंडवाना संघ के माध्यम से राज्य के पुनर्गठन आयोग के समक्ष एक गोंडवाना मतलब एक अलग गोंडवाना राज्य की मांग की गई थी अपनी स्वायत्तता के लिए, ठीक है। यद्यपि छत्तीसगढ़ राज्य के गठन के पश्चात इस मांग में कुछ कमी आई, तथापि आज भी गोंडवाना राज्य की मांग यहाँ पे विद्यमान है, मतलब देखने को मिलती है हमको गोंडवाना राज्य, ठीक है। इसी तरह विदर्भ क्षेत्र में देखो, विदर्भ क्षेत्र में क्या है, वर्तमान में गुजरात, महाराष्ट्र और <clears throat> मध्य प्रदेश के भील बाहुल क्षेत्रों में इन जनजातियों द्वारा विदर्भ राज्य की मांग की जा रही है। कौन सी जनजाति है? भील बाहुल, मतलब भील जनजाति जो है वहाँ पे, ठीक है, उनके द्वारा जो कि विदर्भ राज्य की मांग की जा रही है और इस हेतु आज भी आंदोलन जो कि जारी है। तो देखो इस रूप में जो कि कई तरह से भारत में कई जगह पर जो कि स्वायत्तता की मांग हमें देखने को मिली है। अब देखो अलगाववाद की बात करते हैं, अलगाववाद की मांग की क्या क्या बात है, पहले देखते हैं अलगाववाद क्या होता है, ठीक है। अलगाववाद किसी राष्ट्र या राज्य के किसी अंग या क्षेत्र द्वारा राष्ट्र या राज्य से अलग होकर, ठीक है, ये ध्यान रखना, अलग होकर एक नए राष्ट्र राज्य की स्थापना करने की मांग की अभिव्यक्ति करता है, जो वर्तमान भारत में राष्ट्रीय एकीकरण के समक्ष एक प्रमुख चुनौती है। मतलब इसमें क्या कह रहा है कि हम आपके कंट्री में नहीं रहेंगे, आपके कंट्री से अलग होकर एक अपना नया कंट्री बनाएंगे। <clears throat> इस तरह की मांग को क्या बोलते हैं, अलगाववाद, ठीक है। अब देखो वही नागालैंड का ही बात किया जा रहा है। नागालैंड के उन्नीस सौ इक्यावन में अंगमी जापू फिजो, नाम नहीं याद आएगा तो भी चलेगा। नागालैंड में, नागालैंड ने उन्नीस सौ इक्यानवे में नागा नेशनल काउंसिल द्वारा स्वयं को भारत का अंग नहीं मानते हुए भारत की आज़ादी की घोषणा की गई थी। फलतः 1960 में इस आंदोलन के कुछ उदारवादी नेताओं की पहल पर नागालैंड को एक अलग राज्य बनाया गया, परंतु समस्या समाप्त नहीं हुई और आज national socialist council of Nagalim, जिसमें देखो इसाक मुइवा ग्रुप, नागालैंड, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा एवं असम के कुछ जिलों को मिलाकर नागाइयों के लिए एक अलग राज्य का मांग कर रहा है। देखो नागालैंड में एक ग्रुप है जो इस, इसका क्या नाम है, इसाक मुइवा ग्रुप। ये चाहता है कि जो ना, जहाँ जहाँ नागालैंड मतलब नागा लोग, जनजाति लोग रहते हैं, चाहे वो नागालैंड में, मणिपुर में, अरुणाचल प्रदेश में हो, त्रिपुरा में या असम में, तो जहाँ जहाँ इन क्षेत्रों में रहते हैं उन सभी क्षेत्रों को मिलाकर एक नागालैंड की मांग की जाए। तो इस तरह की बात भी यहाँ पे आपको आंदोलन में देखने को मिलेगी, ठीक है।
मतलब पूरा जो कि एक पूरा पूरा देश की मांग कर रहे हैं ये लोग, ठीक है। मिजोरम में 1960 में लाल डेंगा के नेतृत्व में मिजो नेशनल फ्रंट की स्थापना की गई और भारत से अलग देश की मांग को लेकर सशस्त्र संघर्ष भी चलाया गया, जिसकी अंतिम परिणति उन्नीस सौ छियासी में मिजोरम राज्य के गठन के रूप में की गई। मतलब देखो इन्होंने हथियार भी उठा लिया था कि हमको अलग अलग जो कि देश बनाना है, मतलब भारत से अलग देश की स्थापना करना है, तो जिसकी संतुष्टि के लिए इनको क्या गया, एक अलग से जो कि मिजोरम राज्य का गठन किया गया था। अब देखते हैं अलगाववाद, हमने देखा, अब देखते हैं क्षेत्रवाद। क्षेत्रवाद की भाव बात क्या है, इसका डेफिनेशन देखेंगे। देखो क्षेत्रवाद में किसी क्षेत्र विशेष के लोगों द्वारा अपने क्षेत्र एवं क्षेत्रीय हितों के प्रति लगाव की भावना का वह संकीर्ण रूप है। देखो एक तरह से एक संकीर्ण रूप है जिसमें अपने क्षेत्र की भावना का लगाव ज़्यादा है, जो संपूर्ण राष्ट्र अन्य क्षेत्र के हितों के विरोध तथा अन्य क्षेत्र के लोगों के प्रति विद्वेष, तनाव, हिंसा के रूप में अभिव्यक्त होता है। क्षेत्रवाद देखो क्या है कि आप अपने क्षेत्र विशेष का जो मान लो आप किसी एक कंट्री में ये एक छोटा क्षेत्र है तो आप पूरे कंट्री के हित को नहीं देख रहे हो, पहले अपने हित को आगे कर रहे हो और अपने हित को आगे अपने चीज़ को प्रमोट करने के लिए जो आपके अगल बगल के क्षेत्र या अगल बगल के राज्य है उनसे जो कि द्वेष द्वेष की भावना रख रहे हो, हिंसा की भावना रख रहे हो, तनाव की भावना रख रहे हो, तो इस स्थिति को क्या बोलते हैं, क्षेत्रवाद की स्थिति बोलते हैं, ठीक है। वही यहाँ पे उसकी डेफिनेशन कहा जा रहा है। तो फिर देखो क्षेत्रवादी प्रवृत्ति एवं बाहरी लोगों का विरोध जनजातीय असंतोष एवं स्वायत्तता से जुड़ा हुआ प्रमुख मुद्दा है, जिससे भारत के लगभग सभी जनजातीय क्षेत्रों में देखा जा सकता है। अब इसमें देखो एक सेकंड, फिर से वही प्रॉब्लम, कोई बात नहीं, ठीक है, हम फटाफट से देखते हैं आगे। देखो इसी में, इसमें देखो ऑल असम स्टूडेंट यूनियन द्वारा अप्रवासी असमियों के विरुद्ध आंदोलन शुरू किया गया और मांग की गई कि उन्नीस सौ इक्यावन के बाद जितने लोग असम में आकर बसे हैं उन्हें जो है कि आपको असम से बाहर भेजा जाए। देखो अभी जो एनआरसी का मुद्दा चल रहा था, ठीक, उसमें भी यही मुद्दा चालू उठा था कि जो असम से बाहर के लोग आके बस चुके हैं उन्हें असम से बाहर निकाला जाए, जो असम अकॉर्ड हुआ था उस आधार पर, ठीक है। यद्यपि उन्नीस सौ पचासी के एक समझौते द्वारा इस आंदोलन को समाप्त करने का प्रयास किया गया और असम गण असम गण परिषद सत्ता में आई, फिर भी इस समस्या का समाधान नहीं हो पाया और असम में आज भी क्षेत्रवादी प्रवृत्तियाँ प्रबल है। उनको लगता है कि जैसे बांग्लादेश से कुछ लोग आके बस गए और हमारी जो कल्चर है, हमारी जो जॉब्स है, वो उसको, उसके ऊपर खतरा बने हैं, ठीक है। तो इस तरह की बात भी जो कि क्षेत्रवाद की प्रवृत्ति को बढ़ावा देता है। अब देखो झारखंड में भी दिकुओं के विरुद्ध वहाँ के मूल निवासियों में आक्रोश है। उन्हें लगता है कि दिकुओं के कारण ही विकास का अपेक्षित लाभ उन्हें नहीं मिल पा रहा है, इसलिए वे दिकुओं को झारखंड से बाहर भगाने के लिए आंदोलन रहता है। तो झारखंड में भी इस तरह की आपको जनजातीय समाज में देखने को मिल रहा है। इसी प्रकार त्रिपुरा, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश में भी बाहरी लोगों के प्रति आक्रोश व्याप्त है, क्योंकि उन्हें लगता है कि उनके कारण ही वे आज पिछड़े हुए हैं और त्रिपुरा में तो वहाँ के मूल निवासी भी अब अल्पसंख्यक हुए हैं। मतलब त्रिपुरा में इतने ज़्यादा बाहरी लोग आ गए हैं कि जो वहाँ के मूल निवासी वो अल्पसंख्यक हो गए, बाहरी लोग जो जितने ज़्यादा हैं वो बहुसंख्यक हो गए हैं। तो इस तरह की स्थिति हो गई है। इससे भी जो कि क्षेत्रवाद की समस्या इन राज्यों में देखने को मिली है।
अब देखो स्वायत्तता की मांग का कारण क्या रहा है, वही मांग के कारण मुख्य वही रहा होगा कि इनका विकास सही से नहीं, आर्थिक विकास, सामाजिक विकास सही से नहीं हुआ, राजनीतिक प्रतिनिधि सही से नहीं मिला, जो विकास कार्यक्रम चला उसमें जो कि इनका जो कि सहभागी नहीं हुआ, ठीक है। इस तरह की जो हमने पहले भी पढ़ चुके हैं वो सभी चीज़ें, वही सब बातें यहाँ पे रिपीट होगी, फिर भी फटाफट से देख लेते हैं, एक बार हम लोग का रिविजन भी हो जाएगा। स्वायत्तता की मांग को, मांग के मूल प्रबल कारक इनके क्षेत्रों में अप्रवासियों एवं गैर जनजातीय व्यापारियों का एवं ठेकेदारों का प्रवेश तथा उनके द्वारा किया गया शोषण रहा है, जिस, जिसके विरुद्ध जागरूकता ने उन्हें सहायता की मांग के प्रेरित किया। देखो मुख्य रूप से इसका मुख्य बात यही रहा कि जो बाहरी लोग आके इनके यहाँ बसे और इनका शोषण किए, इसी कारण जो कि इनके अंदर जो कि स्वायत्तता की मांग जो कि शुरू हो गई और, और जो कि क्षेत्रवाद की भावना और अलगाववाद की भावना पनपने लगी, ठीक है। इनके अंदर वो जागरूकता है कि हम अपने अधिकारों के लिए लड़ेंगे और अपने, अपनी बात को सबके समक्ष रखेंगे। तो इस तरह से जो कि स्वायत्तता की मांग यहाँ पे देखने को मिलती है। फिर देखो दूसरा कारण क्या रहा है कि सरकार द्वारा जनजाति समुदाय की सुरक्षा एवं विकास के संबंध में किए गए प्रयासों में कमी थी। मतलब जो सरकार ने जो कि जनजाति को पर्याप्त सुरक्षा नहीं दे पाया, उनका पर्याप्त विकास नहीं किया, उनको यह एहसास रहा कि वो असुरक्षित है, उनका कल्चर खत्म हो जाएगा, उनका पहचान खत्म हो जाएगा, इसलिए जो कि इस तरह की समस्याएँ हमें देखने को मिलती है। तीसरा पॉइंट में देख रहे हो कि जो जनजाति विकास कार्यक्रम है वो अपने अपेक्षित लक्ष्य और वास्तविक उपलब्धियों के बीच अंतर ने भी असंतोष को तीव्रता प्रदान की। मतलब जो एक टारगेट रखा गया था और जो वास्तविकता सामने आई वो टारगेट से काफ़ी दूर था, ठीक है। इस वजह से भी जो विकास का टारगेट पूरा नहीं हो पाया, इस वजह से भी लोगों में असंतोष तेज़ी से फैला। फिर देखो नेक्स्ट पॉइंट क्या कहता है, असंतुलित जनजाति विकास, मतलब कि कहीं बहुत ज़्यादा विकास हो गया, कहीं कुछ भी विकास नहीं हुआ। तो इस तरह की बात है, जैसे झारखंड आंदोलन एवं गोरखालैंड की मांग भी इसी के आधार पर की गई थी, क्योंकि कहीं गोरखालैंड के आसपास के राज्यों में काफ़ी विकास हो गया पर इनका विकास कम रहा, झारखंड का भी विकास कम रहा, बाकी और सब उसके जो संबंधित राज्य थे बिहार वगैरह, इनका भी विकास ज़्यादा हुआ था, इसी वजह से जो झारखंड अलग राज्य बना, ठीक है। तो असंतुलित जनजाति विकास भी इसी का एक कारण था। भ्रष्टाचार देखो, जो भी गवर्नमेंट द्वारा जो कि इनिशिएटिव लिया जा रहा है, योजनाओं के लिए पैसे दिए जा रहे हैं, तो वो पैसा का सही उपयोग नहीं हो रहा है और वो जो कि भ्रष्टाचार के जरिए जो कि गबन किया जा रहा था। तो इस कारण भी जो कि जब स्कीम सही से चलेगा नहीं तो स्कीम का लाभ भी सही नहीं मिलेगा, तो इस वजह से भी जो कि विकास हुआ नहीं, तो इस वजह से जो कि स्वायत्तता की संकट भी देखने को मिलती है, ठीक है। फिर देखो पृथक निजातीयता की भावना और पहचान का संकट इस तरह की मांगों के पीछे एक अन्य महत्वपूर्ण कारक रहा है। उत्तर पूर्व में असम द्वारा असमी भाषा का भाषा को गैर असमी भाषा पर थोपे जाने का विरोध इसी तथ्य की पुष्टि करता है। गोरखालैंड की मांग के पीछे भी नेपाली भाषा निजाति तत्व के रूप में एक प्रमुख कारक था। यही हम झारखंड के संदर्भ में भी देखते हैं। मतलब ये जो पहचान का संकट है वो आपको असम, नागालैंड और गोरखालैंड जो है और झारखंड में ये सब जो कि प्रमुख रूप से थे जो इनके स्वायत्तता की मांग कर रहे थे। फिर इसी तरह देखो बाह्य जगत के साथ संपर्क के कारण बढ़ती हुई उपभोक्तावादी प्रवृत्ति के कारण जनजातियों की आवश्यकताओं में वृद्धि हुई, परंतु गरीबी एवं अवसरों के अभाव में इनकी पूर्ति न होने के कारण असंतोष बढ़ा। देखो ये बाह्य जगत के संपर्क में तो आ गए, बाह्य जगत की संस्कृति को भी ये एक्सेप्ट करने लगे, तो अब इनके अंदर क्या है, वो जो उपभोक्तावादी प्रवृत्ति वो बढ़ गई, तो ये अधिक से अधिक खाने पीने और जो कि खर्च करने में जो कि व्यस्त हो गए, जिससे क्या हुआ कि जब ये इतने ज़्यादा खर्च करने लगे तो इनके पास वो जो कि पैसे नहीं थे और ये उधार कर्ज लेना शुरू कर दिए, जिससे ये जो कि ऋण जाल में आ गया और इनकी भूमि भी जिनसे छीनी जाने लगी। तो इसलिए जो कि इनमें असंतोष बढ़ा और ये स्वायत्तता की मांग करने लगे। फिर उसके बाद देखो राजनीतिक दलों की आपसी प्रतिस्पर्धा एवं संघर्ष, व्यक्तिगत स्वास्थ्य भी इस तरह की मांगों का प्रमुख, मतलब जो राजनीतिक दल थे चुनाव जीतने के लिए, जो वहाँ के लीडर थे इलेक्शन जीतने के लिए जो कि लोगों को भड़काते थे स्वायत्तता की मांग को और बढ़ाने के लिए, तो ये सब चीज़ें भी कारक प्रमुख रही हैं, ठीक है। फिर इसी तरह देखो नेक्स्ट पॉइंट देखो, जनजातियों में ईसाइयत का प्रचार प्रसार भी इसका एक प्रमुख कारण रहा है, क्योंकि इसने लघु परंपरा एवं बृहद परंपरा के बीच अंतःक्रिया एवं एकत्व के सूत्र को कमजोर किया। लघु लघु परंपरा बृहद परंपरा मतलब मतलब हिंदू समाज और जो लघु परंपरा जनजाति समाज है, इनके बीच जो कनेक्शन था उसको तोड़ दिया, जिसकी वजह से जो कि असंतोष, जो भारतीय समाज से असंत अलग होने की बात और जो कि ईसाइयत यानी ब्रिटिशर जो यानी यूरोपीय समाज की तरफ इनका लगाव और भारतीय समाज से इनका जो कि दूर होने के भाव भी इनमें जो कि असंतोष को इसमें प्रचार किया है, ठीक है, <clears throat> असंतोष को बढ़ाया है। फिर नेक्स्ट पॉइंट देखो, केंद्र एवं राज्य सरकार द्वारा विशिष्ट जनजातियों के साथ किया गया भेदभावपूर्ण व्यवहार एवं उनको भड़काने में प्रमुख रहा है, जैसे गोरखालैंड आंदोलन भी इसी रूप में देखना, मतलब जो व्यवहार हो रहा है, मतलब किसी एक जनजाति की ज़्यादा विकास करे, किसी एक जनजाति की उपेक्षा करे, तो इस तरह की चीज़ें भी जो कि इनमें असंतोष का कारक रहा है। बहुसंख्यक वर्चस्व अल्पसंख्यक, मतलब कोई जनजाति बहुत ज़्यादा संख्या में तो आप उसकी उसकी बात सुन रहे हो, जो कि अल्पसंख्यक की बात नहीं सुन रहे हो। जैसे आप देखो अहोम बोडो आंदोलन में अहोम द्वारा बोडो की उपेक्षा की जाना, ठीक है, और गोरखालैंड आंदोलन द्वारा बंगाली वर्चस्व का विरोध किया जाना। आज झारखंड में देखोगे संथालों का वर्चस्व है और बिरहोरों की उपेक्षा की जाना, इस तथ्य की पुष्टि भी करता है कि आप अल्प बहुसंख्यक वर्सेस अल्पसंख्यक की बातें भी सामने आ रही है, जो असंतोष का मुख्य कारक रहा है, ठीक है। वर्तमान में विकास कार्यक्रमों के संदर्भ में पर्याप्त पुनर्वास किए बिना जनजातीय भूमि का अधिग्रहण और उनके विस्थापन में ने भी असंतोष। देखो वर्तमान रूप से देखो तो ये तो प्रमुख कारक है कि आप उनके जो लैंड को ले ले रहे हो बट उनका पुनर्वास ठीक से नहीं कर रहे हो, गवर्नमेंट उनका पुनर्वास बहुत कम करती है, ठीक है, तो मतलब प्रॉपर रूप से, तो इस आधार पर भी उनमें असंतोष जो कि काफ़ी ज़्यादा व्याप्त हो रहा है, ठीक है। भौगोलिक भौगोलिक विविधता भी इसका एक प्रमुख कारण रही है, जिसमें किसी क्षेत्र की संस्कृति की विशिष्टता व विकास की स्थिति को निर्धारित करने करके स्वायत्तता की मांग को संपोषित किया जा रहा है। देखो इस आधार पर भी स्वायत्तता की मांग की जाती है। संसद में विभिन्न राज्यों का असमान प्रतिनिधित्व, मतलब कुछ किसी राज्य का प्रतिनिधित्व देखो बहुत ज़्यादा है, जैसे यूपी का देखोगे आपका चाहे लोकसभा चाहे राज्यसभा उसमें ज़्यादा है, जबकि वही असम त्रिपुरा का देखो तो बहुत कम है, ठीक है। तो इस आधार पर जो कि राष्ट्रवादी भावनाओं का तुलनात्मक रूप से अभाव को भी जनजातीय संतोष एवं स्वायत्तता की मांग को लिए उत्तरदायी कारण माना जाता है, ठीक है। तो ये सब कुछ प्रमुख कारक जिसके लिए उनमें जो कि बहुत से कारक प्रमुख प्रमुख कारक हमने देखा जिससे उनमें जो कि असंतोष व्याप्त हुआ। अब देखो यहाँ पे कुछ मूल्यांकन की बात करें, कंक्लूजन की बात करें, हालांकि स्वायत्तता की मांग कोई असंवैधानिक मांग नहीं है, मतलब कि कोई भी अगर राज्य स्वायत्तता की मांग या जिला जो कि स्वायत्तता की मांग कर रहा है तो वो असंवैधानिक नहीं है, वो मांग सकता है, ये भारतीय संविधान के अंतर्गत जो कि निहित है, ऐसा प्रावधान किया गया है। परंतु जब यह मांग राष्ट्रीय एकीकरण के समक्ष ही खतरा उत्पन्न करने लगे तब इसे राष्ट्र के समक्ष चुनौती के रूप में देखा जाता है। आज जनजातीय क्षेत्रों में बढ़ती हुई स्वायत्तता की मांग इसी रूप में अभिव्यक्त हो रही है। जिन जिन क्षेत्रों को पृथक राज्य या स्वायत्तता परिषद का दर्जा देकर स्वायत्तता की मांग को पूरा किया गया है, उनमें से अधिकांश क्षेत्रों में आज भी यह अंतर्निहित प्रक्रिया की तरह जारी है। मतलब जिनको जिनको हमने जिन जिन राज्यों को स्वायत्तता दी गई है, ठीक है, जिन जिन जिलों को स्वायत्तता दी गई है, उनमें आज भी इस तरह की स्वायत्तता की मांग जारी है। स्वायत्तता देने के बाद भी अभी भी वो जो कि और भी ज़्यादा स्वायत्तता की मांग की जारी ही है, उसकी कमी नहीं देखी गई है। तो इस आधार पर जैसे कुछ एग्जाम्पल बताता है, जैसे देखो पृथक नागालैंड के गठन के बाद भी बाद भी आज मोइया ग्रुप और खपलांग ग्रुप अपनी अपनी मांगों के साथ आंदोलनरत रहे हैं। ये द हिंदू में इस पर कई सारे आर्टिकल भी पिछले चार पाँच महीने में भी देखने को मिले हैं, ठीक है। बोडो स्वायत्त परिषद की स्थापना के पश्चात भी आज देखोगे Bodo security force, national democratic front and of Bodoland और बोडो लिबरेशन टाइगर्स फोर्स जैसे संगठन अपनी मांगों को लेकर आज भी आंदोलन कर रहे हैं, ठीक है। गोरखा प्रगति परिषद के गठन और हाल में उसे छठे अनुसूची में शामिल किए जाने के बाद भी वहाँ भेटिया, लेप्चा, गुरुंग जैसे जनजातियाँ अपने को असुरक्षित एवं विकास के मार्ग में काफ़ी पीछे समझती हैं और पुनः स्वायत्तता की मांग को लेकर आंदोलन रहता है। तो मतलब इनको स्वायत्तता दी गई, उसके बाद भी आंदोलन की स्वायत्तता की मांग और भी ज़्यादा स्वायत्तता की मांग जो कि जारी है, इसको देखने को मिल रही है। इसी तरह काफ़ी ज़्यादा जो कि आपको हर जगह देखने को मिलेगा। अब कुछ सुझाव दिए जाते हैं कि क्या किया जा सकता है। देखो पहला पॉइंट, जनजातियों की समस्याएं एवं उनकी स्थिति की सावधानीपूर्वक समीक्षा की जाए और उसी के अनुरूप उनके विकास कार्यक्रमों का निर्धारण किया जाए। मतलब जो जैसी उनकी समस्या हो उस आधार पर उनके उनको जो कि विकास कार्यक्रम से जोड़ा जाए, ठीक है। इस तरह की बात कर रहा है। दूसरा कह रहा है नीति निर्धारण, विकास कार्यक्रम एवं उसके क्रियान्वयन में जनजाति सहभागिता को सुनिश्चित करना। आप अगर जो भी जनजाति के लिए आप नीति का निर्माण करें, विकास कार्यक्रम करें, उसके क्रियान्वयन में जो कि जनजाति सहभागिता को सुनिश्चित कीजिए, तभी वो कार्यक्रम जो कि सफल हो पाएगा। कानून में विद्यमान दोषों को दूर कर उन्हें प्रभावी रूप से लागू किया जाए, ठीक है। जो हमने जो एक्ट बनाया, जो भी कानूनी प्रावधान किया गया, उसमें जो भी कमियां हैं उसका आप अवलोकन करिए, परीक्षण कीजिए और जो कमियां उसको दूर करके जो कि प्रशासनिक एवं न्यायिक प्रक्रियाओं को सरल बनाया जाए, जिससे लोगों को लोगों तक जो कि आसानी से न्याय की पहुंच हो सके। छठी अनुसूची देखो नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है, छठी अनुसूची से प्रावधानों को जनजातीय क्षेत्रों के अलावा उन क्षेत्रों में भी विस्तृत किया जाए जहां गैर जनजातियों की संख्या अधिक है, ताकि जो अल्पसंख्यक से बहुसंख्यक दिख रहा है इस आधार जो असंतोष उत्पन्न रहा है वो ना हो, ठीक है। जनजातियों के विचार एवं मनोवृत्ति को बदला जाए, कैसे, आधुनिक शिक्षा देकर, ठीक है। तथा उनके यहाँ पर देखो तथा उनके उनके लिए कार्य करने की अपेक्षा उनके साथ काम करने का प्रयास किया। देखो काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइन है जो बोला कि उनके लिए काम करने की अपेक्षा आप उनके साथ काम करने का प्रयास कीजिए, तभी वो जो कि भारत भारत की राष्ट्रीयता की भावना से विकसित, उनमें जो कि राष्ट्रीयता की भावना विकसित होगा और वो जो स्वयं को भारत के साथ संबंध कर पाएंगे। और आज भी जो जिसका आज अभाव जो कि उत्तर पूर्व की जनजातियों में दिखाई देता है, मतलब अगर आप उनके उनके लिए काम करने बजाय उनके साथ काम करेंगे तो वो भारतीय राष्ट्रवाद की जो महत्ता है उससे जो कि जुड़ेंगे और उनके साथ जो कि संबंध रहते हुए विकास कार्य में आगे बढ़ेंगे और इससे उनमें जो कि अलगाव और क्षेत्रवाद की स्वायत्तता की मांग में कमी आएगी। ठीक है, उनमें शिक्षा का प्रसार करके उन्हें अधिकाधिक जागरूक बनाया जाए जिससे वे अपने संवैधानिक सुरक्षा में लाभ प्राप्त कर सके, स्वार्थी तत्वों की मंशा को पहचान सके और सही निर्णय ले सके। स्वार्थी राजनीतिक दलों, व्यक्तियों और संगठनों को हतोत्साहित किया जाए। देखो ये कुछ उपाय बताया जा, जा, जा रहा है जिससे जो कि इनमें जो क्षेत्रवाद अलगाववाद की भावना है उसको कम किया जा सकता है। आज जहाँ जनजाति संघर्ष के नाम पर राष्ट्र राज्य विखंडित हो रहे हैं और वैश्वीकरण एवं राष्ट्रीय पूंजी इसको संपोषित कर रही है। ठीक है, उपरोक्त सुझावों पर अमल करके ही हम जनजाति उपरोक्त जो सुझाव दिए गए उसको अमल करके ही हम जनजाति समुदाय के पहचान के संकट का समाधान भारतीय समाज में इनके एकीकरण को सुनिश्चित कर सकते हैं। मतलब उनका समाधान करके जो एक इनका एकीकरण भारतीय समाज में वो सुनिश्चित कर सकते हैं और स्वायत्तता की मांग को विषाक्ततापूर्ण होने से बचाया जा सकता है। जो स्वायत्तता की मांग है उसमें जो भेदभाव की नीति आ रही है, मतलब क्षेत्रवाद आ रहा है, अलगाववाद आ रहा है, ऐसी ऐसी स्वायत्तता की मांग से बचाया जा सकता है अगर उनमें जागरूकता लाएंगे हम लोग तो, क्योंकि स्वायत्तता हमारे विविधता में एकता का आदर्श है और इसकी मांग संवैधानिक रूप से भी मान्य है। कहने का मतलब कि आप स्वायत्तता की मांग कीजिए पर उसमें जो कि क्षेत्रवाद और अलगाववाद की भावना मत लाइए। ठीक है, ये यहीं पे हमारा चैप्टर खत्म होता है। देखो यहाँ पे अभ्यास प्रश्न और भी उधर नेक्स्ट पेज पे और भी इस पे क्वेश्चन थे। मतलब कहने का क्या सार है कि इस चैप्टर से आपको क्वेश्चन हर साल कुछ ना कुछ देखने को मिलता है। तो ये चैप्टर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको हल्के मत लीजिएगा, इसको अच्छे से पढ़िए, नोट्स बनाइए और इस पर क्वेश्चन आंसर का भी प्रैक्टिस कीजिए। ठीक है, मिलते हैं अपने कल नए चैप्टर के साथ जो कि चैप्टर नंबर सिक्स होगा हमारा। धन्यवाद दोस्तों।